तो यार मार्वल की एक बहुती ज़्यादा परिवारिक सी फिल्म आ रही है मतलब दिल जोटा मत करो ये परिवार कैलिफॉर्णिया से बिलोग करता है तो हाँ इसमें वो सब कुछ होगा जो कि तुम धर किलोटे देखना चाते हो पर यार राइट्स मिलने के बाद मार्वल ने एकसाइटमेंट एकसाइटमेंट में इस मुवी की अरांस्मेंट तो कर दी है पर एक चीज जो उसने अभी तक नहीं बताई है कि आगर फैटेस्टिफ फॉर एमज्यू में एक्जिस्ट करते थे तो जब धैलो सभी अवेंजर्स की बिना दिल बिना मांसरी का बजा रहा था तब बोखा थे मतलब अगर एंड गेम में ये वाई साब अपने कान उट से भी लम्मे लम्मे हातों से चुटकी मार देते तो आज हमारे टोनी में ये हमारे वीज जिन्दा होते और बेज से भी ये टीम पावफुल भी इतनी जाता है कि इनके दुष्मनों की शुरुआत भी डॉक्टर दूंग और गलेक्टर जैसे सुपर विलन से होती है तो अगर इनिविनिटी वर और एंड गेम टाइम में ये फैंटस्टिक फोर होते तो आज लडाई का रिजल्ट कुछ और ही होता तो अब चलो यार आज किस वीडियो में हम इसी सवाल का जवाब जाने की कोशिश करेंगे देट वेर वास दे फैंटस्टिक फोर दूरिंग इन्फिनिटी वर के टाइम कहां थे तो चलो यार ज्यादा टाइम न वेस्ट करते वे शुरू करते हैं वार यार आगे वेड़ने से बहले प्लीज यार इस वीडियो को एक लाइक कर देना वाउ तो आगर आपने मुवी का पोस्टर या मेरी फिश्ली वीडियो को देखता है मेरी मेरी वीडियो में ला को देखेगा पर हाँ अगर आप ले इस पोस्टर को द्यान से देख लिया है तो आपको यह तो पता तली किया होगा कि यह मुवी नाइटीन सिक्टिस के टाइम में एक्जिस्ट करने वाली है मेरा मतलब टेक प्लेस करने वाली है क्योंकि इस पोस्टर में जो बुक अपने तिंक चीज़ा पड़ रहे है वो यूएस के 36 पेजिटेंट लिंदन वी जॉन्सन की लाइब मेगजिन है जो की 13 दिसंबर 1963 को प अब इस नेगटिव जोन को समय समय पर कई ताकतवर रूलर्स रूल करते हैं पर मेली आंका रूलर एली हील्स होता है अब इस नेगटिव जोन को पहली बार एंट्रडूस भी 1961 की फैंटास्टिक 4 के इस नंबर एकाउन में किया गया था तो इस मूवी का 1960 के टाइम में होन अब मूवी में ऐसा हो सकता है कि जब कैप्टन अमेरिका दाफस्ट अबेंजर के टाइम लाल खोपनी ने पहली बार एक इंफिन्टी स्टोन यानि टेसरेक्ट का यूज़ किया होगा तब उस से नेगटिव जोन एंड एर्थ के बीच में एक पोर्टल बन गया होगा अब अबे स्टाले क्योंकि यार वहाँ पर कंडिशन कुछ उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है इसी कारण वहाँ पर हमारे उनिवर्स की तरह उतनी ज़्यादा पोपिलेशन भी नहीं है मतलब वहाँ पर गिने चुने ही कुछ प्लैनेट्स है तो इसी लिए कई बार कुछ खत के लिएंगे औरो õइनपवी कारण पर काउसाएंगे पूर वहाँ पर बाहर नहीं से नहीं मतलब अगर अगर अर्थ की तरह पर कुछ ऐसे बना लिए पर बहुं से बाहर निकल जाते पर अफसोस ऐसा नहीं हो पाया अब इसी बीच हमारे मेन इन्वर्स में इन्फिनिटी वर और एंड गेम के इवेंट्स होंगे जिसमें इस बार एक इन्फिनिटी स्टोन नहीं बलकि छाचा इन्फिनिटी स्टोन का यूज होगा तो जब एंड गेम में अपने टोनी भीचा ने इंफिन्ट स्टोन का यूज़ करके तेनोस एंड आर्मी को गाइब किया होगा तो उस टाइम जो उसने स्नेप की होगी उससे बहुत ज़्यादा एनरजी निकली होगी और बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से पहले रेट्स करने किया था तो उस स्टोन से निकले वाली एनरजी से एक बरफिट से नेगटिव जोन का पॉटल ओपन हो गया होगा और इस बार नेगटिव जोन एंड अर्थ के बीच में एक दरार बन गई होगी जिससे बहुत सारी एनरजी बाहर निकल रही होगी अब इसके बारे में नेगटिव जोन में फज़े फेंटास्टिक फॉर को पता लगेगा और वो बहाँ से बाहर आ जाएंगे और जितनी सफाई से उन्होंने अपने कैप्टन अमेरिका को बताया था कि कैसे तुम सत्तर सालों से बर्प में दबे हुए थे और ये दुनिया अब बहुत जादा बदल चुकी है वही सेम फुसेम डिक्टो अलफाद वो फेंटास्टिक फॉर पर भी थोप देंगे पर जैसे ये फेंटास्टिक फॉर तुम मनाने के लिए रोना दोना शुरू करेंगे वहने पता चलेगा कि एक बहुत जादा बुकर प्राणी जो की एनर्जी का बुका है अर्थ की दरबढ़ रहा है मतलब जिस दरार से फेंटास्टिक फॉर अर्थ पर आई थे यानि डेगटिव जोर और अर्थ को जोड़ने वाली दरार उससे निकलने वाली एनर्जी से गलेक्टस अर्थ की तरफ इस तरह से अकर्शी दूआ होगा जैसे एक नर्मादा को दे करोता है और इसी तरह से फेंटास्टिक फॉर इस मूज में गलेक्टस को रोकेंगे और अर्थ को बचाएंगे और हो जाएगी मोवी की हैपी वाली आर्णी और हाँ एर वीडियो का लाएक करके तुम ढी इस वीडियो की हैपी वाली आर्णी कर देना बाकि अगर यह जाना चाहते हो कि आगिन कैसे आइनमें त्रीका या बच्चा जिसे बाद में एंड गेमें भी निखाये गया था यह केंड नेस्टी में केंग की जला ले सकता है तो वो वीडियो यार तुम्हें एंड स्क्रीन वाली वीडियो में मिल जाएगी बाकि जलो मिलते हैं इस नेस्टी वीडियो में